हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे GRA versus MAD full stats plus info, यानी कि gracia versus madrid cc के बीच जो ग्रुप सी का मैच खेला जाना है, मैच नंबर टू रहेगा। एक अक्टूबर को ये मैच शाम पाँच बजे से स्टार्ट हो जाएगी। ये ECT10 spain की सीरीज चल रही है। वेन्यू जो रहेगा कार्तमा ओवल कार्तमा का रहेगा, जो कि स्पेन में है, जहाँ पे आपको टी टेन इंटरनेशनल मैचेस देखने को मिल रही है। सेम वेन्यू रहेगा। पिच रिपोर्ट की बात कर ले तो आर्टिफिशियल विकेट है। यहाँ पे दोनों ही जो गेंदबाज बल्लेबाज दोनों को ही हेल्प है। एवरेज स्कोर की बात कर ले तो डोमेस्टिक में आप देखेंगे कि थोड़ा सा रन कम बढ़ रहे हैं, इंटरनेशनल मैचेस के मुकाबले रन थोड़े से कम देखने को मिल रहे हैं। तो इसलिए आपको जो है फोकस करना है वो प्लेयर स्टेट्स पे फोकस करना है। जो ज़रूरी चीज़ है अपडेट के लिए टेलीग्राम से आप जुड़ना चाहते हैं लास्ट टाइम अपडेट के लिए, क्योंकि छोटी-छोटी चीज़ें जो है वो आपको वीडियो के थ्रू कवर नहीं किया जा सकता, इसलिए आपको टेलीग्राम में जुड़ना जरूरी है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा। बाकी आप यहाँ पे जो है लिंक के द्वारा ही आए तो बेटर रहेगा, क्योंकि विदाउट लिंक के आते हैं तो आप हो सकता है गलत चैनल में चले जाएंगे। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। जो भाई पहली बार आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं या विजिट किए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। अब जो बात कर लेते हैं इनकी तरफ से gracia टीम की, तो इनके तरफ से जो है ओपन आने चाहिए कुलदीप लाल। अब कुलदीप लाल के बारे में आपको मैं बता दूं, कुलदीप लाल जो है लास्ट सीरीज जो इनके टीम से खेली थी, माने कि मतलब कि जो इस जो है क्लब से खेले हैं, तो यहाँ पे इन्होंने विकेट कीपिंग भी कुछ मैचेस में किए हैं। अब विकेट कीपिंग करते हुए इन्होंने सेंचुरी भी की है, ओपन भी आए हैं। बस रिसेंट टाइम में जो इनकी सीरीज हुई है 2022 में, यहाँ पे आप देखें, देखेंगे तो इन्होंने मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी की है, एज ए फिनिशिंग करते हुए दिखे हैं, जो 2022 में इनके मैचेस हुए हैं। तो ये कहना मुश्किल है कि इस बार ये ओपन करेंगे, बट इस टीम के लिए इन्होंने ओपन ही किया है। सीबीसी के बेस्ट ऑप्शन निकल के आ रहे हैं। अगर विकेट कीपिंग नहीं करते हैं तो एक बेस्ट तगड़ी ऑप्शन रहेगी सीबीसी की, क्योंकि आप देखेंगे पैंसठ टी टेन मैचेस में बावन विकेट भी इनके नाम है, तेरह सौ अड़तीस रन बनाए हैं, इस हाई स्कोर एक सौ दस करा है। आपको बता दें कि टी टेन में इनके नाम दो सेंचुरी भी है और हाफ सेंचुरी आठ है, तो आप समझ सकते हैं कितने धाकड़ खिलाड़ी है। बिल्कुल आप इनको सीबीसी ट्राई करेंगे, ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी रिसेंट में जो मैचेस खेल के आ रहे हैं आप इनके स्टेट्स यहाँ पे रीड कर सकते हैं। मुख्तियार सी अगेंस्ट बहुत ही बेस्ट पिक रहेगी सीबीसी के लिए, बिल्कुल आप टीम में ट्राई कर सकते हैं। आप देखेंगे ओपन भी आए हैं और दो ओवर की गेंदबाजी भी लगभग दे रहे थे। आप इनके लास्ट के पाँच मैचेस देख सकते हैं। बाकी उन्नीस मैचेस में दो सौ उनचालीस रन और बारह विकेट भी ले चुके हैं। देखिए जो पिछली सीरीज हुई थी ना ग्रुप बी की, जिसमें काटालुनिया क्रिकेट क्लब एक टीम थी, जहां पे आपको यासिर अली, अवेश अहमद और रऊफ जमान जैसे प्लेयर दिख रहे थे। कुछ इसी प्रकार से ये भी टीम है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इनके सामने जो ये इनके ग्रुप में दो टीम है, अगर इनसे मुकाबला होता है तो लगभग दोनों टीम से ये टीम जो है मैचेस जीत जाएगी, इतनी स्ट्रॉन्ग टीम है, आप समझ सकते हैं। तो इनके टीम के आप लगभग सात प्लेयर लेने की कोशिश करेंगे, चाहे मैच किसी के खिलाफ भी हो इस ग्रुप के, तो बिल्कुल आप इनको सीबीसी ट्राई कर सकते हैं। ओपन भी आएंगे, दो ओवर की गेंदबाजी भी देंगे। सेम ईशान पटेल, ईशान पटेल भी लगभग सारे मैचेस में ओपन किए हैं, कुछ मैचेस में आप देखेंगे वन डाउन भी आए हुए थे। तो ईशान पटेल भी आपके लिए सीबीसी का ऑप्शन है, right arm leg spin bowling कर देंगे, आप रीड कर सकते हैं इनके स्कोर। यहाँ पे मैंने लिख रखे हैं, डेमो टीम भी है, डेमो स्कोर कार्ड भी है, बाकी टोटल यहाँ पे टी टेन देख सकते हैं। और इनका सिलेक्शन बहुत ही कम है और ऑलराउंडर सेक्शन में गिवन भी है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। हीरा माहे अगेंस्ट एक डिफरेंशियल पिक जीएल के लिए सीबीसी के बेस्ट ऑप्शन, इनका भी सिलेक्शन बहुत ही कम है। आप लास्ट के देखेंगे वन डाउन टोटल मैचेस में किए हैं और I think कि ये लास्ट टाइम जो ईसीएस में खेले थे ये टीम के कैप्टन भी थे, मुझे उतना याद नहीं है बट मुझे लग रहा है कि ये कैप, यही कैप्टन थे। बाकी इस साल कौन कैप्टनसी कर रहे हैं वो अभी तक देखा नहीं हूँ। बाकी 2022 टी ट्वेंटी में रिसेंटली ठीक ठाक से प्रदर्शन किए, ओडीडी में ठीक ठाक से प्रदर्शन किए। सीबीसी के लिए एक बेस्ट ऑप्शन हीरा माही रहेंगे। मनीष मनवानी जो कि आपको बॉलिंग सेक्शन में दिख जाएंगे, सीबीसी के ऑप्शन ये भी रहेंगे, आप बीसी ट्राई कर सकते हैं। रिसेंट टाइम में बॉलिंग थोड़े से आप कह लें कि ठीक ठाक किए हैं, बल्लेबाजी भी ठीक ठाक किए हैं, बट टी टेन में इनके ओवर कट रहे थे, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बट बल्लेबाजी तो बहुत ही बेहतरीन करके आ रहे हैं। लास्ट टाइम में आप देखेंगे ओडीडी में सेंचुरी भी है और टी ट्वेंटी में भी सेंचुरी करके आ रहे हैं, तो एक बेहतरीन बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों कर रहे हैं, सीबीसी के बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। और लगभग पूरे ओवर बल्ले गेंदबाजी भी कर रहे थे, तो मनवानी आपके लिए भी एक सीबीसी का ऑप्शन रहेंगे। बाकी संदीप सिंह मुझे उतने खास स्टेट्स नहीं लगते, आप रीड कर सकते हैं, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। अमोल राठौड़ का भी कुछ खास स्टेट्स है नहीं, इन लोगों का सिलेक्शन भी हाई है। साहिल ठीक ठाक से डिसेंट सा इनका है, सात मैचेस में छप्पन रन और विकेट लेस गए हैं, तो आप इग्नोर करके जा सकते हैं क्योंकि बहुत ही बेस्ट ऑप्शन और भी है। गोल्डी जायसवाल जो कि मुझे उतने खास नहीं लगते, आप ट्राई करना चाहे ट्राई कर सकते हैं, बाकी आप यहाँ पे इनके जो है स्टेट्स रीड कर सकते हैं। कुलवंत ठाकुर जो कि हाई सेलेक्टेड I think जा रहे हैं, कुछ खास रिकॉर्ड नहीं रखते, बीस मैचेस में चार विकेट इनके नाम है, पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं, एज फिफ्टी थ्री है। जिनको ट्राई करना है वो त्रिलोचन सिंह रहेंगे, सिलेक्शन बहुत ही कम है, बेहतरीन बॉलिंग है, दो ओवर की गेंदबाजी लगभग आपको देंगे, एक आधी ओवर डेथ में भी दे सकते हैं, या तो ओपनिंग गेंदबाजी पहला और तीसरा या दूसरा और चौथा ओवर करते दिख जाएंगे। जो डेथ में बॉलिंग करने चाहिए वो है विजय कुमार, आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। आप देखेंगे लास्ट के तीन मैचेस में दो मैचेस में उसे ओवर कटे थे, बट डेथ में बॉलिंग मिली थी। एक मैचेस में तो ऐसे बारिश के कारण एक ही ओवर मिले थे, बाकी आप दो मैचेस में देखेंगे तो आठवां और दसवां ओवर किए थे। ये तो लास्ट पाँच मैचेस की बात है, बाकी तेरह मैचेस में आठ विकेट इनके नाम है। टी ट्वेंटी में एक मैचेस ही खेले थे, कुछ करने का मौका नहीं मिला था। दो हज़ार बाईस ओडीडी में बात कर ले तो आठ मैचेस में छः विकेट लेके आ रहे हैं। तो विजय कुमार आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन है, बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। रोहित रत्तू की बात कर ले तो एक डिसेंट से प्लेयर है, एवरेज सा ही रिकॉर्ड रखते हैं, ईसीएस में एक मैच खेले थे, जीरो किए थे, बाकी कुछ नहीं किए थे। और ओडीडी की बात कर ले तो सात मैचेस में चार विकेट निकाले, मात्र ग्यारह ओवर पार्ट टाइम बॉलिंग किए हैं। तो रोहित रत्तू को आप ट्राई करना चाहते हैं ट्राई कर सकते हैं। बाकी सरुल चौहान की बात कर ले तो इनके स्टेट्स हमें नहीं मिले, अगर ये खेलते हैं तो मैं आपको कोशिश करूंगा अगर स्टेट्स मिलते हैं तो टेलीग्राम पे अपडेट करने की। बात कर ले मैड्रिड सीसी की, तो मैड्रिड सीसी का ये सेकेंड मैच रहने वाला है दिन का। पहले मैच से आपको बहुत कुछ जानकारी मिल जाएगी, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। गडेलियो फिलारसन मैंने पहले वीडियो में बता ही दिया हूँ, तो आप पहले वीडियो को देख लेंगे, सीबीसी के एक बेस्ट ऑप्शन है। बाकी आप इनके स्कोर और बाकी टोटल यहाँ पे रीड कर सकते हैं। मार्कस हार्वे जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन में है, बहुत अच्छे खिलाड़ी है, बट इस मैच में लेना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। एडम लंगास जो कि डिसेंट सा रिकॉर्ड रखते हैं, आप ट्राई करना चाहते हैं ट्राई कर सकते हैं। डेनियल बलोच एक ठीक ठाक से ही ऑप्शन है, बैटिंग सेक्शन में है, पार्ट टाइम बॉलिंग करके देंगे और लास्ट के तीन मैचेस में इन्होंने फिफ्टी किए थे। सुमन हुसैन जो कि ऑलराउंडर सेक्शन में है, अगर बल, बल्लेबाजी सेक्शन में रहते तो हमारे टीम में हंड्रेड परसेंट रहते, बट ऑलराउंडर में है इसलिए मुझे छोड़ना पड़ रहा है। राहिल शफीक जो कि एक बल्लेबाजी गेंदबाजी सेक्शन में है, बट ये आपको ऑलराउंडर का काम करके देंगे, एक बेहतरीन ऑप्शन है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। आपको रन और दो ओवर की गेंदबाजी दोनों देंगे। इमरान सिद्दीक सेम राहिल शफीक के जैसे ही प्लेयर है, ये भी आपको गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों देंगे। और इमरान सिद्दीक के तो सिलेक्शन ठीक ठाक है, बट राहिल शफीक के थोड़े से आप कह ले तो थोड़े से कम है। जॉन वुडवर्ड जो कि आपके लिए एक बेस्ट गेम चेंजर पिक रहेगी, जॉन वुडवर्ड आपको बल्लेबाजी सेक्शन में मिलेंगे। टी टेन में तो ऐसे कुछ खास प्रदर्शन नहीं किए थे, एक मैच में थर्टी नाइन किए थे, बट रिसेंटली जो टी ट्वेंटी खेल के आ रहे हैं यहाँ पर बीस मैचेस में तेरह विकेट निकाले हैं, तैंतालीस ओवर की गेंदबाजी की हैं। तो जे वुडवर्ड आपके लिए एक गेम चेंजर पिक रहेगी। पैट्रिक टेलफोर्ड जो कि आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन है, आप सी बी सी सॉरी आप इनको टीम में बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है। डेनियल वार्कर की बात कर ले तो कुछ खास रिकॉर्ड मुझे नहीं लगते, आप इनको इग्नोर करके जा सकते हैं। लुइस क्लार्क सेम बिल्कुल आप इनको भी इग्नोर करके जा सकते हैं। वाह बाकी विक्टर मेडिना की बात कर ले तो ये जो विकेट कीपर खेलते दिख जाएंगे, लास्ट के मैचेस में आप देखेंगे इनको कुछ करने का मौका नहीं मिला है। बाकी टी टेन मैचेस में आप देखेंगे कि अट्ठाईस रन किए हैं। जेम्स मेटली एक गेम चेंजर पिक रहेगी, आप ट्राई करना चाहते हैं ट्राई कर सकते हैं। लास्ट के टी टेन मैचेस में दो दो ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे, चार मैचेस में दो विकेट लिए हैं, सात ओवर की गेंदबाजी की, तो लगभग पूरे ओवर गेंदबाजी कर रहे हैं। टी ट्वेंटी में आप देखेंगे तो आठ मैचेस में छः विकेट निकाले हैं, तो जेम्स मेटली आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक रहेगी। सेन स्टीवेंसन की बात कर ले तो ओडीडी के मैचेस खेले हैं, एसीएस पहली बार खेलेंगे तो कुछ रन भी बना लेते हैं और बॉलिंग भी कर लेते हैं, बट उतनी बॉलिंग नहीं की है। मात्र आप तो आपको तीन मैचेस में ओडीडी के बारह ओवर लगभग तेरह ओवर की गेंदबाजी की है, पाँच विकेट लिए हैं। सेवन प्रिंसलो की बात कर ले तो इनके स्टेट्स नहीं मिले, अगर ये खेलते दिखते हैं तो अगर मुझे मिलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा। तो चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम से जुड़ जाइए। तो अब हम चलते हैं अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस वहीं पे करेंगे।
देखिए बात कर ले विकेट कीपिंग सेक्शन से, तो विकेट कीपिंग सेक्शन से तो फर्स्ट चॉइस जो है कुलदीप लाल रहने वाली है। आप दो विकेट कीपर के साथ जाना चाहते हैं तो एम हार्वे के साथ आप बिल्कुल जा सकते हैं, बट मैं अभी फ़िलहाल डायरेक्टली ऑलराउंडर सेक्शन में आ गया हूँ, जहाँ पे जो हमें खिलाड़ी पहले चाहिए जी फनैलसन, एच माही और यहाँ से एम सिंह, ये तीन प्लेयर तो चाहिए ही चाहिए। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन से आई पटेल अगर खेलते हैं, अगर ओपन आते हैं तो आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, बट ये तो कंफर्म नहीं हो पाएगा क्योंकि इनकी जो है बैटिंग लाइनअप जो प्लेइंग लिस्ट आती है वो सही नहीं आती है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन है आई पटेल और पी टेलफोर्ड। बाकी इस मैच में एस हुसैन को लेना थोड़ा सा रिस्की रह जाएगा फर्स्ट मैच के मुकाबले। बाकी एस हुसैन भी एक बहुत ही बेहतरीन बैट्समैन है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। बाकी आप सेफ जाना चाहते हो पी टेलफोर्ड के साथ जा, जा सकते हैं, बाकी आप थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं तो आई पटेल के साथ बिल्कुल जा सकते हैं, जो कि अगर खेलते हैं तो आपको ओपनिंग बल्लेबाजी गेंदबाजी दे देंगे। बाकी बॉलिंग सेक्शन से जो फर्स्ट चॉइस रहेगी एम मनवानी, जो कि आपको ऑलराउंडर का काम करके देंगे, आपको लगभग फाइव से सिक्स डाउन बल्लेबाजी मिडिल ऑर्डर में करके देंगे या तो फिनिशिंग के रोल में दिख जाएंगे। इमरान सिद्दीक ठीक ठाक से ऑप्शन है। बाकी यहाँ पे जो है त्रिलोचन और भी कुमार, ये दोनों अगर पहले इनकी गेंदबाजी आती है तो आप इन दोनों को ट्राई कर सकते हैं। भी कुमार आपको डेथ में बॉलिंग करके दे सकते हैं, बहुत अच्छी पिक रहेगी, तो आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। बाकी अभी फ़िलहाल के लिए मैं इमरान सिद्दीक के साथ गया हूँ। बाकी यहाँ से जो और ऑप्शन है जो आपको ट्राई करने चाहिए, आप यहाँ पे अगर रिस्क लेना चाहते हैं जीएल में तो आई सिद्दीक के जगह आप डायरेक्टली are Shafiq को ले सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन बॉलर है। बाकी जे बेडली भी एक ठीक ठाक से ऑप्शन है, बट इस मैच बट इस मैच में आ, मैं कहूँगा कि उतना ट्राई नहीं करना है जितना आर शफीक को करना है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बाकी फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पे जो है ये तीन पिक लिया हूँ। बाकी बैटिंग सेक्शन, अब बैटिंग सेक्शन जो रहेगा यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में यहाँ पे के ठाकुर और ए राठौड़ का हाई सेलेक्टेड है, बट मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ क्योंकि उतने अच्छे स्टेट्स नहीं है। यहाँ पे जेड बोडवा, डी बलोच और एक ऑप्शन निकल के आ रहे हैं एडम लंगास, तो ये तीन ऑप्शन है। बाकी देखिए अगर यहाँ पे आप और एक कुछ ट्राई करना चाहते हैं तो ऐसे कुछ ट्राई ट्राइबल तो है नहीं क्योंकि जी फनाइलसन और ये आई सिद्दीक तो हमें चाहिए। बाकी आप थोड़ा सा जो पहले गेंदबाजी आती है तो आप रिस्क लेके भी कुमार को भी जीएल में ट्राई कर सकते हैं। तो जीएल में कुछ इस प्रकार से आप टीम बना सकते हैं। बाकी अभी सेव जाते हुए मैं यहाँ पे आई सिद्दीक को लिया हूँ। बाकी यहाँ पे अपनी डेमो टीम की सीबीसी की बात कर ले तो सीबीसी के लिए जो है ये चार ऑप्शन बहुत ही बेहतरीन है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। ये चार तो बेहतरीन है ही, बाकी यहाँ पे और उतने कुछ खास ऑप्शन नहीं है। बाकी यहाँ पे कुलदीप लाल, कुलदीप लाल और ये चार ऑप्शन जो रहेंगे ये बेस्ट रहेंगे इन आपके लिए सीबीसी के लिए। तो इनका और ये चारों में से आप सीबीसी कर सकते हैं। बाकी सीबीसी की बात कर ले तो हमारी डेमो टीम की, तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं एम सी, एम सिंह और जी फलाइसन के बारे में सोच रहा हूँ। तो बाकी फाइनल टीम जो है वो मिलेगी आपको टेलीग्राम पे, और टेलीग्राम का लिंक आपको मिलेगा।
डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में। आज जो भी टीम टेलीग्राम में आती है, मैं ये कभी नहीं कहता कि आप हमारी टीम से ही खेलो या हमारी टीम ही कॉपी करो। स्टेट्स आपके सामने है, अपनी टीम बनाइए, क्योंकि मैं जिस टीम, मैं जो टीम आपको प्रोवाइड करता हूँ उस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। अगर लॉस होती है आपकी तो हमारी भी लॉस होती है। तो इस चीज़ को समझ के चलिएगा कि कोई भी कोई भी प्रेडिक्टर नहीं चाहता कि आपका या किसी का लॉस हो। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। मैं जो भी बोल रहा हूँ साफ साफ बोल रहा हूँ, कभी भी मैं अपनी टीम कॉपी करने के लिए नहीं कहता हूँ। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो से कुछ हेल्प हुई हो।